आपके पास अपने सपनों को हकीकत का रंग देने के लिए केवल आज का दिन ही है। कल कौन जाने आपका समय हो या ना हो। नमस्कार, मैं हूँ Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और हमारे जीवन को प्रभावित करने वाले छाया ग्रह राहु के मेष राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है और इस एपिसोड में मैं राहु के गोचर परिवर्तन का क्या असर पड़ेगा आपकी कुंभ राशि पर, इस बारे में विश्लेषण करूँगा। वैदिक jyotish में राहु को नौ ग्रहों में से एक माना जाता है, लेकिन अन्य सात ग्रहों यानी सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि की तरह राहु का कोई भौतिक अस्तित्व तो है नहीं, लेकिन वैदिक jyotish और धार्मिक दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा महत्व है। पौराणिक कथा के अनुसार सागर मंथन से जब अमृत का कलश प्राप्त हुआ तो उस अमृत के लिए देवताओं और असुरों के बीच भयानक झगड़ा हुआ। तब भगवान विष्णु ने इस झगड़े को समाप्त करने के लिए देवताओं या देवताओं को अमृतपान कराने के लिए वेश बदला और मोहिनी रूप धारण करके वहां पहुँच गए। फिर मोहिनी रूप ने देवताओं और असुरों को दो अलग-अलग पंक्तियों में बैठने को कहा। मोहिनी की सुंदर काया के मुंह में सारे असुर सब कुछ भूल गए और मोहिनी, जो कि विष्णु का रूप थे, चालाकी से देवताओं को अमृतपान कराने लगी। इन सब के बीच एक असुर, सर्वभानु नाम का असुर, अपना वेश बदल करके देवताओं की पंक्ति में जाकर के बैठ गया और अमृतपान करने लगा। तब सूर्य और चंद्रमा को शंका हुई और उन्होंने यह बात भगवान विष्णु को बतला दी, जिससे क्रोधित होकर के भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से उस असुर के सिर को धड़ से अलग कर दिया। बाद में उसके जो बटे हुए दो भाग थे उसमें सिर के भाग को राहु नाम से जाना गया और धड़ के भाग को केतु नाम से जाना गया। राहु एक प्रभावशाली ग्रह है। जिस भी ग्रह के साथ में युति करता है या फिर दृष्टि में आता है, उसके जैसा ही व्यवहार करने लग जाता है। इसके साथ ही वह जिस भी भाव में मौजूद रहता है उस भाव के स्वामी की तरह व्यवहार करने लगता है। राहु को ब्रह्म का जो ग्रह कहा जाता है, यह धुंधली दृष्टि, झूठी आशाएँ और अंधविश्वास लाता है। राहु के प्रभाव में जाता ख्यालों में खोए हुए और दिन में स्वप्न देखने वाले हो सकते हैं। यह राहु जुआ, नशा, बुरी लत और अवैध गतिविधियों के साथ साथ क्रांति और नवाचार की ओर भी ले जा सकता है। राहु को एक विस्तार करने वाली ऊर्जा के तौर पर देखा जाता है, जो कुंडली के हर उस भाव के प्रभाव में वृद्धि करता है जहाँ यह मौजूद रहता है। आधुनिक दुनिया में राहु तकनीक और उन्नत तकनीक का रिप्रेजेंटेशन करता है, प्रतिनिधित्व करता है। इसे अलग और लीक से हटकर सोचने की क्षमता का कारक भी माना जाता है।
राहु उदारवाद का प्रतिनिधित्व भी करता है। मीडिया, विमान, तकनीकी रिसोर्सेज सभी पर राहु का प्रभाव है। आधुनिक दुनिया में राहु की पारंपरिक परिभाषा यानी एक अशुभ ग्रह से बदल करके नवाचार में तब्दील हो चुकी है। ऐसे में राहु के प्रभाव के बारे में अभी भी कई अनछुए तथ्य हैं जिसके बारे में आम लोगों को जानकारी नहीं है या बहुत कम जानकारी है। वैदिक jyotish में राहु को शनि के बाद में सबसे धीमे गोचर करने वाला ग्रह माना जाता है। साथ ही साथ राहु के प्रभावों की तुलना भी शनि के प्रभावों से की जाती है। राहु आपकी राशि से थर्ड, सिक्स या इलेवेंथ भाव में बहुत शुभ फल देता है, उत्तम फल देता है। वृषभ या मिथुन राहु की उच्च राशि, मिथुन मूल त्रिकोण राशि और कन्या स्व राशि तथा वृश्चिक और धनु राहु की नीच राशि है। राहु की शनि, शुक्र और बुध से मित्रता है। वहीं सूर्य, चंद्रमा और मंगल और बृहस्पति से राहु की शत्रुता है। राहु बृहस्पति की तरह अपने भाव से पंचम भाव पर, सप्तम भाव पर, नवम भाव पर दृष्टिपात करता है। राहु एक वक्री ग्रह है और एक राशि में लगभग अठारह माह तक रहता है। आइए अब बात करें राहु और केतु की नक्षत्र स्थिति की। 12 APRIL 2022 को मेष राशि में प्रवेश के समय राहु कृतिका नक्षत्र के पहले चरण में प्रवेश करेंगे। वहीं केतु भी तुला राशि में प्रवेश के समय विशाखा नक्षत्र के तीसरे चरण में प्रवेश करेंगे। मूल रूप से राहु भोग, काल्पनिक भय और झूठ का कारक ग्रह है और ये अपना झूठ भी डंके की चोट के साथ में करता है और किसी भी छोटी चीज को, बात को हाइप करके बहुत बड़ा बना देता है। तो आइए अब जानते हैं कि मेष राशि के राहु का आपकी राशि अर्थात कुंभ राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, शुभ या अशुभ। आपकी कुंभ राशि से थर्ड हाउस में राहु अर्थात पराक्रम भाव में प्रवेश करेंगे, अतः यह गोचर आपको शुभता प्रदान करेगा, पॉजिटिव फल देगा। राजनीतिक और शैक्षणिक जो काम है सेक्टर्स में आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। आपके भाई अगर हैं तो उनसे आपको लाभ नहीं मिल पाएगा। राहु के इस गोचर में आप गर्वीले, पराक्रमी, बुद्धिमान, आशावादी और साहसी हो जाएंगे। राशि से थर्ड हाउस में स्थित राहु के प्रभाव से आप राजनीतिज्ञ बन सकते हैं। राजनीति क्षेत्र में ही हैं तो विशेष सबल हो सकते हैं, सक्षम हो सकते हैं, आपकी ख्याति जबरदस्त ढंग से फैल सकती है। इस समय काल में आप सोच समझ करके काम को अंजाम देंगे। आप अपने जीवन में परिश्रम से ज्यादा अपनी विचारधारा और अपनी जो वर्किंग स्टाइल है उसकी वजह से पद और प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगे। यह राहु का गोचर शत्रुओं का नाश, फाइनेंशियल गेन, भाग्य में वृद्धि, विवाह की संभावना, रोगों का सही उपचार और रोगों का नाश, आपके कार्य व्यवसाय में सफलता, सांस और पराक्रम में वृद्धि, यात्राओं के द्वारा लाभ, मित्रों से लाभ जैसे शुभ फल देंगे। आपके मन में शांति रहने से समस्याओं का समाधान आप ढूंढ पाएंगे।
विघ्न और बाधाएँ दूर होकर के आपके काम पूरे होंगे, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, रुके हुए या बड़े कार्यों की जो पूर्णता है, इच्छाओं की पूर्ति और समाज में और व्यवसाय में मान्यता मिलने जैसे शुभ फल आपको मिल पाएंगे। आपके सम्मान और योग्यता में वृद्धि जैसे शुभ फल भी आपको मिलते ही रहेंगे। फाइनेंशियल गेन होने से आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत हो जाएगी, रुका हुआ पैसा भी आपको मिल पाएगा और जो आपके विरोधी हैं, कॉम्पिटिटर्स हैं, उन पर आप सरलता से नियंत्रण प्राप्त कर पाएंगे और अकस्मात भाग्य जागृत होने से बहुत बड़ा फाइनेंशियल गेन लाभ मिल सकता है। वहीं आपकी जन्म कुंडली में राहु अशुभ है तो आपकी आवाज कर्कश हो सकती है और गलत लोगों की संगति भी आपको मिल सकती है। आइए अब बात करें राहु का गोचर आपके जीवन के कौन से पहलुओं को ज्यादा प्रभावित करेगा। उसमें सबसे पहले बात कर रहा हूं स्वास्थ्य पर। राहु के इस गोचर के प्रभाव से आप अपने पराक्रम से दुखी रहेंगे तथा कष्ट पाएंगे। आप स्वयं के लिए परेशानियां खड़ी करते रहेंगे। आपको अपने भाई बहनों और दोस्तों के साथ में बात करते समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है, क्योंकि आपके कठोर शब्द, आक्रामक हाव भाव आपके संबंधों में मतभेद ला सकते हैं। आप खुद यदि ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहने की जरूरत है। हार्ट प्रॉब्लम वाले मरीज अपनी देखभाल, अपनी जो केयर बहुत ज़्यादा करें। आइए अब बात करते हैं राहु के आर्थिक और व्यावसायिक जगत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। व्यापारी बंधुओं को इस गोचर में व्यवसाय से लाभ मिलेगा। आप में से जो लोग सरकारी नौकरी में, उनका ट्रांसफर हो सकता है, ट्रांसफर होने की संभावना है। साथ ही आप में से जो लोग नई नौकरी की तलाश में, उनके लिए भी नौकरी में बदलाव की प्रबल संभावनाएं हैं। इस समय काल में आपको बलवान और दीर्घायु प्राप्त होगी। राहु के पुरुष राशि में होने से दो भाई इस गोचर में साथ साथ नहीं रह पाएंगे। अब बात करते हैं राहु के दृष्टिफल की। राहु भी बृहस्पति के समान अपने भाव से फिफ्थ, सेवंथ और नाइन्थ भाव पर दृष्टिपात करते हैं। ऐसी स्थिति में राहु की सबसे पहली दृष्टि पंचम दृष्टि, जो कि आपकी राशि से सप्तम भाव पर पड़ रही है, उस बारे में बता रहा हूं। राहु के इस गोचर काल के दौरान आप छुट्टी लेकर के यात्राएं कर सकते हैं और अपने दोस्तों और अपने जो कलीग्स है उनसे मिलने की योजना बना सकते हैं। आप अपनी फिटनेस को लेकर के सजग हो सकते हैं और इसके लिए आप जिम, एरोबिक, कल्ट आदि जैसी शारीरिक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। अब बात करते हैं राहु की सप्तम दृष्टि, जो कि आपके भाग्य भाव पर पड़ेगी। तो राशि से थर्ड हाउस में स्थित राहु की पूर्ण दृष्टि नवम भाव पर है। इसके प्रभाव से आपके भाग्य में रुकावटें आ सकती है, किंतु अचानक और अप्रत्याशित अनएक्सपेक्टेड तरीके से आपके काम पूरे भी हो जाएंगे। धर्म के प्रति आपकी रुचि कुछ कम होने लगेगी, आपका दृष्टिकोण बदलने लग सकता है या आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल होने लग सकते हैं। आइए अब बात करें राहु की नवम दृष्टि की, जो कि आपकी राशि से लाभ भाव पर है।
राहु की इस गोचर अवधि में आपके आत्मविश्वास और इच्छा शक्ति में वृद्धि हो सकती है। आप अधिक ऊर्जावान हो सकते हैं और अपने व्यवसाय में नए विचारों और नई स्ट्रेटेजी, नई प्लानिंग को शामिल करने का प्रयास कर सकते हैं। अब बात करते हैं राहु दोष निवारण के विशेष उपायों की, क्योंकि राहु की हर दृष्टि शुभ फल दे यह भी जरूरी नहीं है। हालांकि राशि से थर्ड हाउस में आया हुआ राहु शुभ है, लेकिन फिर भी राहु के दोष निवारण के उपाय करके बहुत कुछ आप अनुकूल भी बना सकते हैं। उस उपाय में सबसे पहले शनिवार के दिन किसी भी मंदिर में और स्पेशली शनि मंदिर ही मिल जाए तो वहां जाकर के काले रंग का झंडा फहराएं। वो झंडा लगाना इस ढंग से कि हवा के साथ में फहराता रहे, लहराता रहे। नित्य भैरवनाथ जी के दर्शन करने चाहिए। नित्य हनुमान जी की मूर्ति के समक्ष आपको चमेली के तेल का दीपक जला करके बजरंग बाण का पाठ करना है। श्वान को अर्थात कुत्तों को दूध रोटी खिलाने से भी शुभ परिणाम मिलेंगे। किसी पवित्र नदी या तीर्थ स्थान में जाकर स्नान करने से आपको सफलता मिलेगी, रुकावटों से राहत मिलेगी। आपको बुधवार या शनिवार के दिन साबुत काली उड़द का दान करना चाहिए। हर शनिवार को एक जटा वाला नारियल लेना है, उसे क्लॉकवाइज अपने सिर के ऊपर से ग्यारह बार घुमाना है और शनिवार की प्रातः राहु काल के समय जो कि नौ बजे से साढ़े दस बजे के बीच में आता है, उसको जल में विसर्जित करना है। और यदि वो जल बहता हुआ हो तो और ज़्यादा अच्छा है, अन्यथा कहीं पर भी आप उसे जल में विसर्जित कर सकते हैं। और या फिर ऐसा संभव नहीं है तो आप आसपास शनि मंदिर ढूंढें, वहां चढ़ा सकते हैं, और वो भी नहीं है तो कोई और मंदिर में चढ़ा सकते हैं। राम रक्षा कवच धारण करें या काल भैरव कवच धारण करें। जो सामर्थ्यवान है वो दोनों का एक साथ में कवच बना करके धारण करें। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। राहु का एकाक्षरी बीज मंत्र ओम राम रावे नमः, इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें जब भी आपके पास समय हो। तो ये था आप कुंभ राशि के लिए राहु का गोचर फल और साथ ही साथ विशेष उपाय भी। ये एपिसोड और ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बतलाएं। और भी कोई आपकी जिज्ञासा है वो भी आप कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं, लेकिन अपनी जन्म कुंडली से संबंधित कोई भी जिज्ञासा है वो आप कमेंट बॉक्स में नहीं लिख करके जो व्हाट्सएप नंबर लिखे हुए हैं उस पर भेजें तो आपको उसका रिप्लाई मिल सकता है। आप में से जो घर बैठे टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपने प्रश्नों का उत्तर चाहते हैं, भविष्य में झांकना चाहते हैं, कोई बहुत बड़ी जो दुविधा है, कोई निर्णय लेना है, उसमें आपको कश्मकश है, उसका निर्धारण चाहते हैं, उसमें परामर्श चाहते हैं, ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं वहां पर संपर्क स्थापित करके टेलीफोनिक कंसल्टेंसी का अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। फिर आप और मैं होंगे और आपकी कुंडली पर ही डिस्कस करेंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा, इसलिए आप अपनी निजी से निजी समस्या भी शेयर कर सकते हैं, उसके बारे में भी डिस्कस कर सकते हैं और निश्चिंत होकर के कर सकते हैं। आपकी जानकारी हंड्रेड परसेंट गोपनीय ही रहेगी। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान भैरवनाथ आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।